नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। जेआरएफ हिंदी की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई तीन पढ़ रहे थे दोस्तों, जिसमें हमने आपके जितने भी संस्कृत के आचार्य हुए हैं और हिंदी आचार्य हुए, इन्होंने काव्य लक्षण, काव्य हेतु और काव्य प्रयोजन के संदर्भ में कौन-कौन सी चीज़ें कही हैं और इनमें कौन-कौन सी चीज़ें प्रमुख हैं, उन सब चीज़ों के बारे में हमने discuss कर लिया था। और तीसरा यूनिट जो हमारा यूजीसी नेट में लगा हुआ है, उसमें हमने बहुत से अपने जो भारतीय काव्यशास्त्र की जो चीज़ें थी वो कवर अप कर ली हैं। मेनली अब हम कुछ समय के लिए आपका जो इकाई तीन है उसको थोड़ा सा विराम दे रहे हैं यूजीसी नेट की परीक्षा को ध्यान में रखते हुए। और जो हमारा चौथा यूनिट है, मुझे लगता है कि इस पर बहुत ज़्यादा काम नहीं हुआ है और बहुत ज़्यादा इस पर जो जितने भी ऑनलाइन टीचर्स हैं या ऑनलाइन जो भी आपके पास प्लेटफॉर्म है जहाँ से हम चीज़ें पढ़ते हैं, उनसे रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें बहुत कम हैं। और एक और चीज़ है दोस्तों कि कुछ समय से मैं आपके लिए लगातार जो वीडियो लेक्चर बनाते थे हम, वो नहीं बना पा रहे थे अपने निजी कारणों के चलते, और लगभग एक दो दिन में हम फिर से इसको कंटिन्यूस करने की कोशिश करेंगे कि बिना रुकावट के आपको हर दिन एक वीडियो लेक्चर दे दिया जाए, जिसमें हम यूजीसी नेट के लिए जो है बहुत ही जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उनको discuss करेंगे। तो उसके लिए मैं क्षमा चाहूँगा आप सब लोगों से कि आप लोगों को इंतज़ार रहा होगा कि यूजीसी नेट के लिए हमारी तैयारियां चली और बीच में व्यवधान पड़ गया था अपने कारण से, किसी कारणवश। लेकिन इन फ्यूचर जैसे ही मैं थोड़ा सा एक बार फिर से फ्री हो जाऊंगा अपने काम से, तो उसके तुरंत बाद आपके लिए मैं लगातार ये चीज़ें करता रहूँगा। और आज भी मेनली हम कुछ एक प्रश्न में आपके बीच में discuss करने जा रहा हूँ कि थर्ड के यूनिट के बाद जो फोर्थ यूनिट है हमारा, इससे रिलेटेड जो प्रश्न हैं वो किस तरीके से बनेंगे और कौन-कौन सी चीज़ें इनमें महत्वपूर्ण रहने वाली है, ये चीज़ हम हल्की हल्की आज देखेंगे। ताकि मैं इसलिए चाह रहा था कि आपके बीच में आ जाऊं कि क्योंकि बहुत ज़्यादा समय हो गया था जब जब से हमारी Hindi Sahitya warta चैनल में कोई वीडियो लेक्चर नहीं आ रहा था। तो इसीलिए आज का ये हमारा प्रयास है कि मेनली जो जो प्रमुख चीज़ें हैं या जो प्रमुख प्रश्न हैं इकाई चार से, उनको हम discuss आज से करने वाले हैं। तो आज हम मेनली इसके मेन मेन जो पॉइंट्स हैं या मेन मेन जो प्रश्न बन रहे हैं उनको ही discuss करेंगे और इसके बाद हम विस्तार से आपका जो फोर्थ यूनिट है उसको पढ़ेंगे। इसमें बहुत सारे आपके जितने भी चाहे वाद हैं, मार्क्सवाद, समाजवाद, लोहियावाद, गांधीवाद, ये जो सारी चीज़ें हैं इनको हम discuss करने जा रहे हैं। तो चलिए आज के इस लेक्चर की शुरुआत करते हैं और आज हम लगभग दस प्रश्नों को इसमें discuss कर रहे हैं और इन प्रश्नों को देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए, पहला जो प्रश्न रखा गया है कि नवजागरण शब्द का प्रयोग रामविलास शर्मा ने अपनी किस पुस्तक में किया है। तो देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, हो सकता है यूजीसी नेट की परीक्षा में पूछा जाए, क्योंकि देखिए यूजीसी नेट की जो परीक्षा है वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है। आपके जितने भी यूनिट हैं और पीछे वाला जो अभी हाल ही में जो दिसंबर या नवंबर में हुआ था लास्ट टाइम एग्ज़ाम, उसमें देखिए जो आपके हर एक यूनिट से कितने प्रश्न बने थे, इस पर भी हमने एक लेक्चर तैयार किया है कि कहाँ कहाँ से कितने ज़्यादा यूनिट्स प्रश्न बने थे। तो आप देखेंगे कि हर एक यूनिट को टच किया गया है। तो इसलिए हम चाहते हैं कि मेन मेन चीज़ें जो हर एक यूनिट से हैं वो आपको परीक्षा से पहले करवा ली जाएँ। और इसके साथ ही साथ दोस्तों हम आपके लिए बहुत जल्द जो आपके 2004 से लेकर के 2020 तक के जो यूजीसी नेट के जो प्रश्न हैं उनको लेकर आ रहे हैं व्याख्या सहित। आप चाहें तो उन्हें भी उसके बाद बाय कर सकते हैं। हमारे चैनल के माध्यम से आपको बता दिया जाएगा कि कैसे आप उनको भी परचेज कर सकते हैं। तो जिसमें आपको लगभग थाउजेंड से ऊपर जो प्रश्न मिलेंगे वो भी संपूर्ण व्याख्या के समेत। तो चलिए अब एक बार फिर से अपने प्रश्न की ओर आते हैं। यहाँ पर यह पूछा गया है कि नवजागरण शब्द का जो प्रयोग है रामविलास शर्मा ने अपनी किस पुस्तक में किया है। तो एक चीज़ तो ये तय हो गई कि आपके जो रामविलास शर्मा है देखिए उन्होंने इस चीज़ का, इस शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया है। आप देखेंगे हमारी जो चौथी इकाई है उसका जो टाइटल भी है, मतलब चौथी इकाई किस नाम से, वो हमारा वैचारिक पृष्ठभूमि से है, जिसमें हम किन किन चीज़ों को पढ़ते हैं, जैसे भारतीय नवजागरण हो गया आपका, फोर्ट विलियम कॉलेज हो गया, है ना, भारतेंदु और महावीर प्रसाद द्विवेदी के साथ साथ Hindi navjagarn, है ना, जैसे गांधीवाद दर्शन, अंबेडकर दर्शन, तो ये सारी चीज़ें हैं। यहाँ पर सबसे पहली बात यह है कि नवजागरण जो शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था, तो ये है आपका देखिए रामविलास शर्मा ने किया है। और किस पुस्तक में किया है, ये है देखिए महावीर प्रसाद द्विवेदी और नवजागरण। तो यह इनकी किस प्रकार की कृति मानी जाती है, ये इनकी आलोचनात्मक कृति मानी जाती है। और इसकी रचना इन्होंने कब की थी, 1977 में की थी। आज मैं मेनली इसलिए ही आपके बीच में थोड़ी सी हल्की हल्की चीज़ें ही इसकी बता रहा हूँ कि आज से हम इसको एक तरीके से कंटिन्यू करने जा रहे हैं और एक या दो दिन के बाद हम लगातार इसको चौथे यूनिट को कंप्लीट करने जा रहे हैं। तो नेक्स्ट है देखिए अगला जो प्रश्न है, Hindi navjagarn का अग्रदूत किसे माना जाता है। तो ये प्रश्न भी अपने आप में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि जब हम नवजागरण की बात करते हैं तो देखिए यहाँ पर हम मेनली नवजागरण पर ही आ गए हैं, बाद में हम विस्तार से पढ़ेंगे कि नवजागरण क्या है, कब से कब तक इसको माना जाता है। इससे पहले हमने जागरण के बारे में, जैसे लोक जागरण के बारे में पहले भी पढ़ लिया था, है ना, जो भक्ति काल था उसको भी लोक जागरण का नाम दिया था, ये भी हम वहाँ पर अच्छे से discuss कर चुके थे। यहाँ पर इसको नवजागरण कहते हैं या पुनर्जागरण कहते हैं, ये हम आगे विस्तार से इसको करेंगे। तो यहाँ पर प्रश्न ये है कि Hindi navjagarn का अग्रदूत किसे माना जाता है, तो ये है भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को, है ना। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र की बात एक यहाँ भी कही जाती थी कि हिंदी जो नई चाल में ढली है ये कब ढली है, ये भी हम देखेंगे। हालांकि ये कॉमन सा प्रश्न है, आप सब लोग इसको जानते होंगे। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, फोर्ट विलियम कॉलेज के किस शिक्षक के माध्यम से हिंदी भाषा की पाठ्यपुस्तकों का प्रकाशन आरंभ हुआ। तो देखिए ये प्रश्न भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि फोर्ट विलियम जो कॉलेज है, एक तो यहाँ से इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है कि इसकी स्थापना कब हुई थी, तो ये 1800 में हुई थी। किसने की थी, लॉर्ड वेल्सली ने की थी। और वेल्सली कौन थे ये भी हमें पता होना चाहिए और ये चीज़ हम विस्तार से आगे पढ़ेंगे।
ठीक है, तो देखिए यहाँ पर यह पूछा गया है कि फोर्ट विलियम कॉलेज के किस शिक्षक के माध्यम से हिंदी भाषा की पाठ्यपुस्तकों का प्रकाशन आरंभ हुआ, तो ये है जॉन गिलक्राइस्ट। अब जॉन गिलक्राइस्ट कौन थे और इनका जन्म कब हुआ था, ये किस देश से संबंधित थे, इन चीज़ों को विस्तार से आगे बताया जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, हिंदी की प्रथम गद्य रचना किसे माना जाता है? तो यह है रानी केतकी की कहानी। ठीक है, तो ये प्रश्न ज़्यादा हालांकि उतना महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन फिर भी आपको थोड़ी बहुत जानकारी इसकी होनी चाहिए। नेक्स्ट आते देखिए, भारतेंदु से पूर्व हिंदी की धाराओं का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया? भारतेंदु से तो चलिए मान लिया जाता है कि नवजागरण या पुनर्जागरण का प्रवर्तन हुआ, लेकिन उससे पहले किस व्यक्ति ने जो हिंदी जो कि आपकी जो धाराएं थी उनका नेतृत्व किया? तो ये थे राजा लक्ष्मण सिंह। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, राष्ट्र का नवजागरण से परिचय कराने वाली पत्रिका कौन थी? तो आप देखते हैं कि आपकी जो पत्रिका है देखिए सरस्वती आगे दिया हुआ है इसका उत्तर कि राष्ट्र का नवजागरण से परिचय किस पत्रिका ने करवाया था, तो ये थी आपकी सरस्वती पत्रिका। और सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन कब हुआ था? ये 1900 में हुआ था। सबसे पहले चिंतामणि घोष ने किया था, उसके बाद श्याम सुंदर दास जी इसके संपादक रहे, लेकिन 1903 के पश्चात लगातार 1915 तक कौन इसके संपादक रहे? महावीर प्रसाद द्विवेदी जी रहे, और उन्होंने ही इसको जो प्रचार, इसका प्रचार प्रसार जो अच्छे तरीके से इसको चलाया मतलब। ठीक है, तो अब ये बात आती है कि कब से कब तक चिंतामणि घोष रहे, कब से कब तक जो है आपके श्याम सुंदर दास जी रहे, और फिर उसके बाद जो महावीर प्रसाद द्विवेदी है वो तो मैंने आपको बता ही दिया। तो ये जो चीज़ है ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आप देखते हैं सरस्वती पत्रिका के संबंध में, और बड़ी सारी कहानियाँ और आपके जो दूसरी चीज़ें हैं वो इस पत्रिका में छपती रहती हैं, तो इसलिए सरस्वती पत्रिका से संबंधित आपको चीज़ें मालूम होनी चाहिए। तो देखिए यहाँ पर लिखा है राष्ट्र का नवजागरण से परिचय कराने वाली पत्रिका कौन सी थी, तो ये थी सरस्वती। क्लियर है। और इसके संपादक जो माने जाते हैं प्रमुख वही हैं आपके महावीर प्रसाद द्विवेदी, लेकिन इसके अलावा जो प्रथम है और सेकंड है वो मैंने आपको बता दिया है। ठीक है, रामविलास शर्मा Hindi navjagarn और उसके साहित्य की विशेषताओं के सशक्त, स्वतंत्र और प्रामाणिक विवेचन करने वाले पहले व्यक्ति हैं। तो ये कथन है यहाँ पर रामविलास शर्मा के संबंध में Hindi navjagarn और उसके साहित्य की विशेषताओं का सशक्त, स्वतंत्र और प्रामाणिक विवेचन इन्होंने किया है। तो ये तो हम ऊपर ही discuss कर चुके हैं पहले ही प्रश्न में कि 1977 में उनकी उन्होंने एक जो रचना लिखी है महावीर प्रसाद द्विवेदी और Hindi navjagarn, उसमें इन्होंने ये चीज़ें कही हैं। लेकिन ये बात किसने कही है, देखिए इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है आपका मैनेजर पांडे। तो ये लिखते हैं रामविलास शर्मा के संबंध में ये चीज़ कि Hindi navjagarn और उसके जो साहित्य की जो विशेषताएं हैं उनका सशक्त, स्वतंत्र और प्रामाणिक विवेचन किसने किया है, वो रामविलास शर्मा ने किया है। और रामविलास शर्मा किस तरीके के आलोचक हैं, देखिए ये मार्क्सवादी समीक्षक माने जाते हैं, है ना, इसके बारे में भी हमें थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए। और रामविलास शर्मा आपके तार सप्तक के प्रथम कवि या तार सप्तक के कवियों में आते हैं, हालांकि प्रथम नाम उसको नहीं दिया गया है, सिंपल तार सप्तक उसको कहा गया, उसमें इनको स्थान दिया गया है अज्ञेय के द्वारा। और तार सप्तक के कवियों को क्या कहा था? राहों के अन्वेषी उन्होंने कहा था। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, गांधीवाद उस सूर्य की भांति है जिसे सब अपना सकते हैं। तो ये बात किसने कही है? देखिए गांधीवाद के संबंध में, तो गांधीवाद भी अपने आप में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। यहाँ से भी गांधी दर्शन के कौन कौन से प्रमुख विचार हैं, इससे रिलेटेड प्रश्न बनता है। यहाँ पर मैंने सिंपल एक कथन रखा है कि इसको भी हम फोकस आगे करेंगे गांधी दर्शन को। तो यहाँ पर देखिए ये जो कथन कहा गया है गांधीवाद सूर्य की भांति है, तो ये बोला है रामनाथ सुमन जी ने। ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, शिक्षित बनो, संगठित रहो और संघर्ष करो, यह किसका संदेश है? तो यह है अंबेडकर दर्शन का। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो थे वो मानते थे कि शिक्षित बनो, संगठित करो और संघर्ष करो, ये इनका नारा था, प्रमुख नारा। आज का जो आखिरी प्रश्न है देखिए वो है सप्त क्रांति का संबंध किससे है? तो ये सप्त क्रांति का जो संबंध है देखिए लोहियावाद से है, और लोहियावाद का जो समाजवाद है उससे रिलेटेड आपका जो सप्त क्रांति का संबंध है। तो सप्त क्रांति में कौन कौन सी चीज़ें आती हैं ये भी हम विस्तार पूर्वक जानेंगे। तो ये मेन मेन जो टॉपिक्स थे, मेन मेन जो पॉइंट्स थे, इसके अलावा हमारा दलित विमर्श रह जा, रह जाता है। हालांकि अंबेडकर दर्शन में वो चीज़ समाहित हो जाती है, लेकिन उसके अलावा दलित विमर्श, आपका स्त्री विमर्श है ना, आधुनिक विमर्श, मनोविश्लेषणवाद इत्यादि जो चीज़ें हैं, ये सब चीज़ें भी इस यूनिट में हम कवर अप करने जा रहे हैं। तो फिलहाल जो नौ दस प्रश्न थे, आई होप आप सब लोगों ने इन नौ दस प्रश्नों से कुछ नई चीज़ सीखी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ आप इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों अगर आप जाते जाते एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ अभी तक नहीं जुड़े हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा, वहाँ पर जुड़कर भी आप हमसे बहुत सारे प्रश्न वहाँ पर हम करवाते रहते हैं डिस्कस क्विज के माध्यम से, तो आप उससे भी जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।